जय हिंद स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Study Mantra by NK परिवार में। आप लोगों को वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस की सीरीज के बाद जो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की क्लासें मिल रही थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज मिल रही थी, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का हम लोग क्या आईटी सेक्शन देख रहे थे, जिसमें हम लोग कम्प्यूटर के कुछ प्रश्न देखते थे, जिसके हम लोग तीन सेट क्वेश्चन के देख चुके हैं। कुछ क्लासें हुई हैं, तीन क्लासें या तीन क्वेश्चन के सेट हुए हैं, क्वेश्चन सेट का चौथा भाग है। ये सभी क्वेश्चन जो भी आपको बताए जा रहे हैं, जो भी कम्प्यूटर क्लासें हैं, वो आपके triple C, T G two exam और साथ साथ में अन्य कोई भी ऐसा एग्जाम, जैसे कि अभी एक iti_instructor का पेपर होने वाला है, या कोई भी ऐसा पेपर जहां पर कम्प्यूटर पूछा जाता है और आईटीआई लेवल की वो परीक्षा है, तो आईटीआई लेवल की परीक्षा में कम्प्यूटर के सभी क्वेश्चन यहाँ से आएंगे। और जो आप लोग आप लोग आईटीआई का पेपर देंगे एम्प्लॉयबिलिटी का, उसमें जो सीबीटी का पेपर होगा उसमें सभी क्वेश्चन यहाँ से मिलेंगे, चूँकि ये निम्मी पैटर्न पे आधारित क्वेश्चन है। तो इन सभी क्वेश्चंस को आप लोग पूरा देखिए। और पिछली क्लास की बात इस क्लास में भी मैं आपसे क्लास के अंत में एक प्रश्न पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक आउटपुट डिवाइस है? तो इस क्वेश्चन में क्या है, स्पीकर भी एक आपका आउटपुट डिवाइस है, साथ साथ में मॉनिटर भी एक आउटपुट डिवाइस है। तो चूंकि ये दोनों आउटपुट डिवाइस हैं तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एक और तीन दोनों, चूंकि स्पीकर और मॉनिटर क्या है, दोनों एक प्रकार से आउटपुट डिवाइस हैं। लैन क्या है, लैन को लोकल, लोकल एरिया नेटवर्क कहते हैं। आज के दिन का दूसरा क्वेश्चन है, जीमेल का पूरा नाम क्या है? तो जीमेल में जी का अर्थ होता है गूगल, इस तरीके से इसका पूरा नाम बन जाता है गूगल मेल। तो अगर आपसे पूछा जाए जीमेल का पूरा नाम क्या है तो आप बताओगे गूगल मेल। और किसी भी मेल के कितने हिस्से होते हैं, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप बताओगे किसी भी मेल के दो हिस्से होते हैं। एक होता है उसका यूजर नेम, दो हिस्से कौन से होते हैं किसी भी मेल के, एक आगे यूजर नेम जो यूजर देता है जब वो अपनी आईडी बनाता है, तो एक तो हो जाता है उसका यूजर नेम, और दूसरा हिस्सा कौन सा होता है, फिर हम लोग एट द रेट लगाते हैं, ये यहाँ से सेपरेट होता है, और उसके बाद में आता है उसका डोमेन नेम, जैसे कि जीमेल डॉट कॉम। तो ये क्या होगा, डोमेन नेम होगा। तो किसी भी मेल आईडी के दो हिस्से होते हैं, एट द रेट के पहले वाले हिस्से को कहते हैं यूजर नेम और एट द रेट के बाद वाले हिस्से को कहते हैं डोमेन नेम। ठीक है, तो एक मेल आईडी के दो हिस्से होते हैं। अगर जीमेल का पूरा नाम पूछा जाए तो जीमेल का पूरा नाम क्या है, गूगल मेल। क्या पूरा नाम है, गूगल मेल, ये आपका पूरा नाम है। बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। पूछा एक केबी में कितने बाइट होते हैं?
तो केबी जो कि मेमोरी का मात्रक है। देखिए पिछले क्लास में, पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था एक बाइट में कितने बिट होते हैं, तो वहाँ पे हमने आपको बताया था एक बाइट में आपके आठ बिट होते हैं। कितने बिट होते हैं? आठ। तो वहाँ पे हमने देखा था। एक और क्वेश्चन है पूछा कि एक किलो बाइट में कितने बाइट होंगे, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना एक किलो बाइट में एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं। कितने होते हैं? एक हज़ार चौबीस बाइट। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा कि एक किलो बाइट में कितना होता है, एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं। और आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पूछा है सबसे बड़ी दूरी का नेटवर्क क्या कहलाता है, तो सबसे बड़ी दूरी का नेटवर्क जो है वो वैन कहलाता है। क्या कहलाता है? वैन। और वैन का पूरा नाम होता है वाइड एरिया नेटवर्क। वैन को पूरा, वैन का पूरा नाम अगर आपसे कभी पूछ ले तो आप बता दो कि वाइड एरिया नेटवर्क जो है ये वैन का पूरा नाम होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। लैन का पूरा नाम पूछे तो लोकल एरिया नेटवर्क। सबसे छोटा नेटवर्क पूछे तो लैन, सबसे बड़ा पूछे बड़ी दूरी का तो वैन। तो बड़ा दूरी, बड़ी दूरी का पूछा है आपसे तो क्या बताओगे? वैन आप बताओगे। पांचवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पांचवें क्वेश्चन में कहा है पेस्ट की कमांड। जब कोई भी डेटा आप कंप्यूटर में कट या कॉपी करते हो तो उसको पेस्ट करने के लिए जो आप शॉर्टकट की यूज करते हो उसको कहते हैं कंट्रोल प्लस वी। क्या कहते हैं? कंट्रोल प्लस वी। ये आपकी क्या होती है? पेस्ट के लिए शॉर्टकट की होती है। इसके नीचे जो ऑप्शन है कंट्रोल प्लस पी, ये प्रिंट के लिए यूज होता है। प्रिंट की अगर आपसे शॉर्टकट की पूछे तो प्रिंट करने के लिए क्या होता है? Control plus P. कॉपी करने के लिए control plus C. Control plus C किसके लिए है? कॉपी करने के लिए है। ठीक है, तो ये कंट्रोल प्लस सी से कॉपी होता है, कंट्रोल प्लस पी से प्रिंट होता है और कंट्रोल प्लस वी से क्या होता है? पेस्ट होता है। तो पेस्ट के लिए पूछा तो क्या हो जाएगा? कंट्रोल प्लस वी हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं। कहा एक कंप्यूटर सिस्टम के फिजिकल कंपोनेंट क्या होते हैं? तो कंप्यूटर सिस्टम के फिजिकल कंपोनेंट को हम लोग हार्डवेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? हार्डवेयर। हार्डवेयर क्या होते हैं? किसी भी कंप्यूटर सिस्टम के फिजिकल कंपोनेंट होते हैं जिसको हम लोग छू सकते हैं, ठीक है, और देख सकते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? हार्डवेयर कहते हैं। हार्डवेयर में आता क्या क्या है? हार्डवेयर में आपका जितने भी इनपुट डिवाइस हैं, चाहे आपका कीबोर्ड हो, माउस हो, ये सब क्या है? हार्डवेयर हैं। जितनी भी आउटपुट डिवाइस हैं, जैसे कि आपका मॉनिटर है, प्रिंटर है, ये भी क्या है? हार्डवेयर है। कुल मिला के जो भी कंप्यूटर का हिस्सा आप देख सकते हो और जिसको छू सकते हो, सबका सब क्या है? हार्डवेयर है। और फिजिकल कंपोनेंट अगर पूछे कंप्यूटर के फिजिकल कंपोनेंट क्या कहलाते हैं, तो हार्डवेयर कहलाते हैं। ठीक है, सॉफ्टवेयर क्या कहलाते हैं? प्रोग्रामों के समूह सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। अगर आपसे कभी पूछ ले सॉफ्टवेयर किसको कहते हैं, तो आप कहोगे प्रोग्रामों के जो समूह होते हैं ठीक है, उनको क्या कहते हैं हम लोग? सॉफ्टवेयर कहते हैं। और हार्डवेयर तो आप बता दोगे कम्प्यूटर के जो फिजिकल कंपोनेंट होते हैं उनको हम लोग हार्डवेयर कहते हैं। तो इससे रिलेटेड अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में तो आप लोग कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सातवां क्वेश्चन आज के दिन का। सातवें क्वेश्चन में कहा है ओएस क्या है? तो ओएस एक प्रकार से सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ओएस जिसका पूरा नाम होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। ओएस का पूरा नाम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। और ये क्या है? ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। क्या है? System software. System software किसको कहते हैं? ऐसे सॉफ्टवेयर जो सिस्टम को चलाने के लिए यूज होते हैं उनको सिस्टम सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। सॉफ्टवेयर तीन प्रकार के होते हैं। एक होते हैं आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरे आपके होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, और तीसरे प्रकार के सॉफ्टवेयर को हम लोग कहते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। क्या कहते हैं? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर तीन प्रकार के, system software, application software, utility software. और जिनमें से ऑपरेटिंग सिस्टम किसका उदाहरण है? सिस्टम सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। और आगे देखेंगे आठवां क्वेश्चन। तो आठवें क्वेश्चन में कहा है आईएसटी क्या होता है? तो कई जगहों पर आप लोगों ने देखा होगा कंप्यूटर में, अपने मोबाइल में भी, कि जब टाइम आप लोग सेट करते हैं तो उसमें एक आईएसटी आता है। तो आईएसटी का मतलब होता है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। क्या होता है? Indian standard time. देखिए पूरी दुनिया, पूरा विश्व अलग अलग टाइम जोन में बटा हुआ है। जो देश पूरब में है उनका समय थोड़ा आगे चलता है, और जो देश क्या जिनकी भौतिक स्थिति पश्चिम में है उनका टाइम जोन थोड़ा सा पीछे रहता है, ठीक है। तो हर देश का एक अपना टाइम जोन होता है। तो जो भारत का टाइम जोन है उसको आईएसटी के नाम से जानते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के नाम से जानते हैं। और ये जो है इसका अगर मान पूछ ले तो ये आपका साढ़े पाँच घंटे आगे रहता है ग्रीनविच टाइम से, जीएमटी से क्या कहता है, साढ़े पाँच आगे रहता है। मतलब ग्रीनविच टाइम जो होता है, ग्रीनविच मीन टाइम जो होता है, sorry Greenwich time, sorry Greenwich Greenwich mean time जो होता है, शहर का नाम है ग्रीनविच, तो ग्रीनविच मीन टाइम जो होता है इससे पूरी दुनिया का मानक समय लिया गया है। फिर जो देश यहाँ से पश्चिम में है उनका समय पीछे रहता है, और जो देश यहाँ से पूरब में है उनका समय आगे रहता है। तो हम लोग क्या है, जीएमटी से आगे हैं। और पूछ ले कितना आगे हैं हम लोग जीएमटी से, तो हम लोग जीएमटी से साढ़े पाँच घंटे आगे हैं, ठीक है। तो अगर पूछे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जीएमटी से कितना आगे होता है, साढ़े पाँच घंटे आगे होता है। और इसको शॉर्ट में आईएसटी कहते हैं। तो आईएसटी का अर्थ ही है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। तो ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, तो ज़रूर आपको इस बात का ध्यान रखना है।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, पूछा है एक्सेल में कंपोनेंट होते हैं, मतलब एक्सेल में क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो एक्सेल में जो आपकी खड़ी लाइनें होती हैं उनको क्या कहते हैं, कॉलम कहते हैं। तो एक्सेल में कॉलम भी होते हैं। एक्सेल में जो ऐसी लाइनें होती हैं उनको रो कहते हैं, तो एक्सेल में रो भी होते हैं। और रो और कॉलम से जो ये एरिया बन जाता है इसको हम लोग सेल कहते हैं, तो एक्सेल में सेल होते हैं। और इन सेलों के संग्रह को वर्कशीट कहते हैं और वर्कशीट से मिलकर वर्कबुक बनती है। तो कुल मिलाकर एक्सेल में रो भी होते हैं, कॉलम भी होते हैं, वर्कबुक भी होते हैं, मतलब ऑल ऑफ एबव ये सभी चीज़ें एक्सेल में होती हैं। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस, जिसमें पूछा लिब्रे ऑफिस कैल्क किसके समान है। तो Libre Office Calc M S Excel के समान है। देखिए कुछ सॉफ्टवेयर होते हैं, तो दो कंपनियां हैं, एक आपकी एम एस ऑफिस है और एक आपकी अभी अभी आप लोगों के सिलेबस में नया ऐड हुआ है कुछ समय पहले लिब्रे ऑफिस। तो एम एस ऑफिस और लिब्रे ऑफिस में क्या दोनों के काम सेम ही हैं, सॉफ्टवेयर के नाम अलग अलग हैं। तो जिसको एम एस वर्ड कहते हैं हम लोग एम एस ऑफिस में, उसी को लिब्रे ऑफिस में आपका राइटर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राइटर। जिसको यहाँ पर एम एस एक्सेल कहते हैं उसी को लिब्रे ऑफिस में क्या कहते हैं, कैल्क कहा जाता है। और जिसको यहाँ पर एम एस पावर पॉइंट कहा जाता है उसको लिब्रे ऑफिस में कहा जाता है आपका इम्प्रेस। तो यहाँ से देखिए तीन क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। आपसे पूछ सकता है इम्प्रेस किसके समान है, तो आप कह दोगे जो काम इम्प्रेस का है वही काम एम एस पावर पॉइंट का है। ठीक है, पूछा यहाँ पर कैल्क किसके समान है, तो जो काम कैल्क का है वही काम किसका है, एम एस एक्सेल का है। फिर पूछे राइटर किसके समान है, तो आप बता सकते हो जो काम राइटर का वही काम एम एस वर्ड का है। तो ये तीन चीजें आपको याद रखनी है कि एम एस वर्ड के समान क्या होता है, लिब्रे ऑफिस में राइटर होता है, एक्सेल के समान आपका कैल्क होता है और पावर पॉइंट के समान इम्प्रेस होता है। तो यहाँ से फिलहाल आपको कैल्क पूछा है तो कैल्क आप बता सकते हो एम एस एक्सेल के समान है। और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। इसमें पूछा है कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। देखिए माउस क्या है, इनपुट डिवाइस है, लेकिन हमसे पूछा नहीं है। कीबोर्ड भी इनपुट डिवाइस है, माइक भी इनपुट डिवाइस है, वायर आपका इनपुट डिवाइस नहीं है। तो वायर यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही विकल्प हो जाएगा, क्योंकि ये आपका कोई भी इनपुट डिवाइस नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह में कहा भारत में सिलिकॉन वैली के नाम से किस शहर को जाना जाता है। सिलिकॉन वैली एक अमेरिकन शहर है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपके आईटी कंपोनेंट का निर्माण होता है। तो भारत में आईटी हब के रूप में बेंगलोर को जाना जाता है, इससे ही भारत का क्या है, सिलिकॉन वैली कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन आपका सही होगा।
तो ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम से, जो इसमें निम्मी ने रखे हुए हैं। फिलहाल के लिए आईटीआई अगर आप लोग कर रहे हैं तो इन क्वेश्चंस को, सभी क्वेश्चंस को आप लोग कायदे से समझिए, क्योंकि ये आपके आईटीआई पेपर के अलावा आगे भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अगर आप लोग तैयारी करेंगे आगे सरकारी नौकरी की और पेपर देंगे तो वहाँ के लिए भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो सभी वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को अंतिम में दिए गए क्वेश्चन का आंसर देने का भी प्रयास करें कमेंट सेक्शन में। तो पूछा है आगे लिब्रे ऑफिस कैल्क का अंतिम कॉलम कौन सा होता है। हमने अभी एक क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन में बताया था कि लिब्रे ऑफिस कैल्क बिल्कुल एक्सेल के समान होता है। तो जैसे एक्सेल में रो कॉलम होते हैं वैसे लिब्रे ऑफिस कैल्क में भी क्या होते हैं, कॉलम होते हैं। एक्सेल का अंतिम कॉलम होता है एक्स एफ डी। कौन सा होता है, एक्स एफ डी। अगर एक्सेल में संख्या पूछी जाए तो सोलह हजार तीन सौ चौरासी संख्या होती है। वैसे ही लिब्रे ऑफिस कैल्क का अंतिम कॉलम होता है ए एम जे। क्या होता है, ए एम जे। और अगर इसमें पूछे जाए कि लिब्रे ऑफिस कैल्क में कितने कॉलम होते हैं, ठीक है, तो ये आपका एक हज़ार चौबीस कॉलम आपके होते हैं। आगे बढ़ते हैं, फिलहाल आपसे अंतिम कॉलम का नाम पूछा तो अंतिम कॉलम क्या हो जाएगा, A M J Libre Office Calc का अंतिम कॉलम होगा। एक्सेल का अंतिम कॉलम क्या होगा, एक्स एफ डी होगा। और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं फोर्टीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, कट की शॉर्टकट की क्या है। तो कट के लिए हम लोग कंट्रोल एक्स का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, कंट्रोल प्लस एक्स का यूज हम लोग कट के लिए करते हैं। कट का अर्थ होता है कि मान लीजिए अगर हमने यहाँ पे ये इतनी चीज़ सेलेक्ट करके कट कर ली, तो कट करने पे क्या होगा, ये यहाँ से उठ जाएगा और जहाँ हम ले जाके पेस्ट करेंगे, पेस्ट करने के लिए शॉर्टकट की क्या, कंट्रोल प्लस वी, तो जहाँ ले जाके इसको हम पेस्ट करेंगे वहाँ पे पहुँच जाएगा और यहाँ से ये टेक्स्ट क्या होता है, हट जाता है। इस चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, कट कहते हैं। क्या कहते हैं, कट कहते हैं। और कट की शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल प्लस एक्स। क्या होती है, control plus X, C T R L plus X, यही क्या है, कट की शॉर्टकट की है। आगे बढ़ते हैं, आज के दिन का अंतिम क्वेश्चन जो कि पंद्रहवां क्वेश्चन है, नोटपैड क्या है। तो नोटपैड पे हम लोग टेक्स्ट लिखते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, टेक्स्ट एडिटर कहते हैं। क्या कहते हैं, टेक्स्ट एडिटर। और नोटपैड एक आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो इस पे हम लोग क्या टेक्स्ट लिखते हैं, इसलिए इसको टेक्स्ट एडिटर कहते हैं। आगे बढ़ते हुए देखते हैं, पिछले वीडियो में जो मैंने क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर तो पूछा था पिछली क्लास में कि अभी तक कम्प्यूटर की कितनी पीढ़ियाँ आ चुकी हैं, तो अभी तक स्टूडेंट्स कम्प्यूटर की पांच पीढ़ियाँ आ चुकी हैं। कितनी आ चुकी हैं, पांच। अब आगे कम्प्यूटर की छठी पीढ़ी आएगी। तो अभी तक कम्प्यूटर की पांच पीढ़ी आ चुकी हैं, ये पिछले क्लास वीडियो का आंसर है। आगे आज का प्रश्न है कि जो कम्प्यूटर शब्द होता है, इस कम्प्यूटर शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, कम्प्यूटर शब्द का मतलब क्या होता है, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है।
तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए जय हिंद।